आज बनाने जा रही हूँ लव बर्ड वाला doormat, जिसके लिए मैंने ये 5 कलर लिए हुए हैं और इसमें 8 नंबर सिलाई ली हुई है। यहाँ पे मैंने 23 फंदे रखे हैं, 23 फंदे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे 8 फंदे इधर लिए हैं, 8 फंदे इधर लिए हैं और बीच में 7 फंदों पे मैं अल्फ़ाबेट लिखूंगी। तो देखिए यहाँ पे मैं, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कम ज़्यादा फंदे कर सकते हैं, जितना आपको चौड़ा चाहिए, ये चौड़ाई इसकी ज़्यादा चाहिए तो आप इधर उधर फंदे बढ़ा लीजिए। और अल्फ़ाबेट के लिए आप इसमें 9 फंदे भी डाल ले सकते हैं और 11 फंदे भी ले सकते हैं अगर बड़ा चाहिए, और छोटा चाहिए तो आप 5 फंदों में भी इसको डाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ से मैं सबसे पहले मैं एल लिखूंगी। इसमें पहले मैं 8 फंदे बुन लेती हूँ, 6 7 8। ये देखिए यहाँ से मैं 2 4 5 6 7, और देखिए यहाँ पे मैंने सीधे तरफ से 2 रो निकाल ली है, एक उल्टे तरफ से और एक इधर से। अब देखिए 7 फंदे ये मैंने, उसके बाद देखिए 2 3 4 5 6। आप देखिए इधर से एक फंदा उतारेंगे, धागा अपने साइड, और देखिए इन फंदों को ऐसे ही बुनेंगे जो 8 फंदे मैंने रखे हैं साइड से। ये देखिए अब इसको हम इधर लाएंगे, ये देखिए इस तरीके से इस धागे को इधर लाएंगे, इसको आगे लाएंगे और इधर के फंदे उल्टे बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। अब देखिए यहाँ से इन फंदों को भी वाइट से बुनूंगी, सिर्फ एक फंदा ये वाला ब्लू से बुनूंगी। तो एक फंदा ये उतार लिया, धागा अपने साइड, और इसको मैं ये देखिए ब्लू वाले फंदे भी 6 ऐसे ही बुन लेंगे, सिर्फ एक फंदा ये ऐसे देखिए एल के लिए इन फंदों को बना लेती हूँ और यहाँ तक बना के कंप्लीट। ये देखिए यहाँ से मैंने इधर बुन लिया। अब देखिए सिर्फ इसको ही ऐसे बुनेंगे उल्टा, बाकी यहाँ तक इसको बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। अब देखिए इन फंदों को सिर्फ ऐसे ही उल्टा बुनना है और उल्टी रो मैं यहाँ तक बना के लाती हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ तक बना लिया। अब देखिए एक बार इसको और ब्लू को एक फंदा बनाएंगे ब्लू से और एक, अब देखिए इस रो को ऐसे ही कंप्लीट कर देंगे इधर के फंदे।
इस तरीके से इस फंदे को सीधा बुनना है, पलट लेंगे। अब देखिए यहाँ से सिर्फ ये फंदा इस कलर से बुनेंगे, बाकी रो कंप्लीट करेंगे। अब देखिए इस रो में सारे फंदे मैं वाइट से, इससे क्रीम कलर से बनाऊंगी, एक रो इधर से और एक इधर से स्पेस के लिए इसमें। तो मैं यहाँ पे ये दो रो बना लेती हूँ, एक इधर से उल्टी और इधर से भी उल्टी। ये देखिए यहाँ पे मैंने पहले ये इस तरह की दो रो निकाल ली है स्पेस के लिए। अब देखिए यहाँ से मैंने ये 8 फंदे बुन लिए, जो आप रखेंगे वो आप बुनेंगे। आप देखिए यहाँ पे ओ बनाएंगे, तो उसके लिए 1 2 3 4 5 6 7, ये देखिए सिर्फ 7 फंदों में ही आपको बनाना है। अगर आप 9 बना रहे हैं, 9 फंदे ले रहे हैं तो आपको 9 में बनाना है। बाकी 2 3 4 5 6 7 8, ये देखिए इस तरीके से। अब इस रो को ऐसे ही कंप्लीट कर देंगे पूरी बनाते हुए। ये देखिए यहाँ तक बना लिया। अब देखिए येलो वाला एक फंदा हम येलो से बुनेंगे, ये देखिए इस तरीके से, और बीच में 1 2 3 4 5, 5 फंदे मैंने क्रीम से बुने, एक लास्ट में फिर से बुन लिया। वापस इसको पलट लेंगे, ये इधर से इन फंदों को ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। ये देखिए, और देखिए इस रो को ऐसे ही बना के कंप्लीट कर देंगे। जो येलो है उसको येलो फंदा बुनेंगे, बाकी ये उल्टा बना के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इधर से मैंने रो ये कंप्लीट कर ली। अब देखिए पलट लेंगे, यहाँ तक इसको बना लिया। अब जो येलो फंदा है उसको हम अभी ऐसे ही बुनेंगे और ये वाले फंदे ऐसे ही बुनेंगे। और देखिए इस फंदे को फिर से येलो से बुनेंगे, बाकी ये फंदे उल्टे बनाते हुए कंप्लीट करेंगे। और इधर की रो भी सिर्फ ये वाले फंदे इस कलर से बुनने हैं और ये प्लेन बना के सिर्फ येलो फंदा येलो से। ये देखिए इधर से ये रो कंप्लीट कर ली और अब देखिए यहाँ से यहाँ तक बुन लिया मैंने। अब इनको जो देखिए इस तरह से एक रो यहाँ से पूरे फंदे बुनेंगे, इसको ऐसे कर देंगे, ऐसे इस तरीके से इस फंदे को ऐसे बुनेंगे।
पलट लिया इसको और देखिए यहाँ पे जो जैसा है इस रो में इसको हम वैसे ही बना के कंप्लीट करेंगे। अब देखिए एक रो मैंने इधर से भी कंप्लीट कर ली और यहाँ से उल्टे तरफ से। अब देखिए यहाँ से मैं वी बनाऊंगी, तो ये देखिए इस तरह से मैं दूसरा कलर ऐड करूंगी। ये देखिए इस तरह से मैंने ये रो इधर से कंप्लीट कर ली है स्पेस के लिए। अब देखिए यहाँ से मैं तीसरा ये कलर ऐड करूंगी और वी लिखूंगी इसमें। तो देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पे 3 4 5 6 7, ये देखिए 7 फंदे बुन लिए मैंने। उसके बाद देखिए ऐसे, ये देखिए अब इस रो को ऐसे ही कंप्लीट कर देंगे। यहाँ पे देखिए जो जैसा है उसको अभी मैं ऐसा ही बुन के कंप्लीट करूंगी। ये देखिए अब मैंने ये यहाँ से कंप्लीट कर ली है। अब देखिए यहाँ से इन फंदों को मैं इससे बाइट से बुनूंगी। 1 2 3 4 5 6, 6 बुने और एक फंदा ये ऐसे ही बना लेंगे और इसको इससे, और इस रो को इधर से कंप्लीट करेंगे इस तरीके से, और इधर से देखिए ऐसे जो जैसा है उसको मैं वैसे ही बनाऊंगी, कंप्लीट करती हूँ। ये देखिए इधर से मैंने कंप्लीट कर ली, यहाँ तक बना लिया। अब देखिए इस बार इन फंदों को क्रीम से ही बुनूंगी और इस फंदे को ऐसे, बाकी फंदे इस तरीके से, और इधर से इस रो में सिर्फ ये वाला फंदा ग्रीन से बुनेंगे, बाकी पूरी रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए इधर से मैंने बना के कंप्लीट कर ली। अब देखिए यहाँ से ये सारे फंदे इसी से बना देंगे, 7 फंदे, ये देखिए 2 4 6 7 इस तरीके से।
अब देखिए इधर से इस रो को और इधर की रो बना के वो कंप्लीट करें। ये देखिए इस तरह से कंप्लीट कर ली है। अब देखिए यहाँ से एक रो इधर से और एक इधर से, इस तरह की दो रो बना के कंप्लीट करती हूँ। ये देखिए यहाँ पे स्पेस के लिए मैंने दो रो बना ली हैं। अब देखिए ई बनाएंगे, उसके लिए ये रेड कलर 2 3 4 5 6 और ये 7, 7 फंदे ये मैंने बना लिए रेड से, और बाकी फंदे क्रीम से बनाऊंगी। और इधर से उल्टी रो में ये सिर्फ रेड वाले रेड से बनाऊंगी और ये रो कंप्लीट करूंगी। ये देखिए इधर से मैंने कंप्लीट कर ली है। अब देखिए यहाँ से सिर्फ एक फंदा ये वाला रेड बुनूंगी और देखिए 1 2 2 क्रीम बुने, उसके बाद फिर से एक रेड और फिर से 2 क्रीम और फिर एक रेड, इस तरह से देखिए। और बाकी फंदे जो जैसे हैं उसको हम वैसे ही बनाएंगे। ये देखिए, और इधर से ये देखिए क्रीम वाले हैं उनको मैं क्रीम से बुनूंगी और रेड वाले हैं उनको सिर्फ रेड से बुनूंगी। ये देखिए इधर से मैंने कंप्लीट कर ली है। अब देखिए यहाँ से फिर से एक फंदा ये वाला रेड बनूंगी, 2 क्रीम वाले। ये देखिए बीच वाला फंदा रेड और यहाँ पे 2 फंदे ये क्रीम से और यहाँ पे एक फंदा रेड। और आप देखिए यहाँ से जो जैसा है उसको मैं वैसे ही बुनूंगी और इधर सिर्फ ये वाले 3 फंदे रेड बुनूंगी और उसके बाद कंप्लीट कर दिया। ये देखिए अब इधर से मैं सारी रो इसी तरीके से बनाऊंगी। यहाँ पे मैंने ये इस तरह की 2 रो बनाई है पहले, उसी तरीके से मैं यहाँ पे कंप्लीट करूंगी 4 रो, उसके बाद ये 2 रो इस तरह से देखिए। ये देखिए इस तरह से मैंने ये बना के कंप्लीट कर लिया। अब देखिए यहाँ पे मैं 4-4 रो इस कलर से डालूंगी। पहले मैं ब्लू से डालूंगी, फिर येलो से, फिर ग्रीन से, फिर रेड से, और बीच बीच में ये इसकी 2-2 रहेंगी। तो देखिए सबसे पहले मैं यहाँ से ये वाला कलर लगाऊंगी इस तरीके से, 4-4 रो बना के कंप्लीट करूंगी। अब इसको सारे कलर जितने मैंने इसमें लगाए हैं उतनी ही रो इसमें मैं डाल के कंप्लीट करूंगी। ये देखिए अब सिर्फ इसको ऐसे ही बुनना है दोनों तरफ से उल्टा उल्टा, और ये 4-4 रो बनाते जाना है। तो मैं कंप्लीट कर लेती हूँ इसको, उसके बाद दिखाती हूँ।